According to Holland, the term source of law has been used in a variety of sense. यानी कि HOLLAND के अकॉर्डिंग जो SOURCES OF LAW है उस पर बहुत सारे दृष्टिकोणों से विचार किया जा सकता है। HOLLAND ने SOURCES OF LAW में कई सारे सोर्स बताए हैं। तो सबसे पहले वो बात करते हैं मटेरियल सोर्स की। मटेरियल सोर्स से उनका मतलब ऐसे मटेरियल से है जिससे लॉ के बारे में जानकारी उपलब्ध होती है या जिससे लॉ की नॉलेज मिलती है। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पर हम बात कर सकते हैं स्टैट्यूट बुक की और लॉ रिपोर्ट्स की, और ऐसे सारे मटेरियल को यानी कि जिससे हम लॉ के बारे में जानकारी पा रहे हैं, इस सबको लॉ का मटेरियल सोर्स कहा जाता है। सेकेंड, HOLLAND बात करें फॉर्मल सोर्स से। फॉर्मल सोर्स से उनका मतलब उस अल्टीमेट अथॉरिटी से है जो कि लॉ को बाइंडिंग फोर्स प्रोवाइड करता है, यानी कि विधि को बंधनकारी प्रभाव दिलाने वाली शक्ति के बारे में यहाँ पर HOLLAND बात कर रहे हैं और उसको वो फॉर्मल सोर्स के रूप में बता रहे हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं इट मीन्स स्टेट की बात हो रही है, सवरन पावर की बात हो रही है। थर्ड, SOURCES OF LAW में HOLLAND कॉजेज को बहुत इंपॉर्टेंट बताते हैं और उनका कहना ये है कि SOURCES OF LAW में जब हम कॉजेज की बात करते हैं तो वो सारे कॉजेज जिनसे विधि के नियम अस्तित्व में आते हैं और आगे चल करके लॉ के फॉर्म में आ जाते हैं, यानी कि यहाँ पर वो कस्टम की बात कर रहे हैं, रिलीजन की बात कर रहे हैं। और सबसे लास्ट में उन्होंने मेंशन किया है एजेंसी और ऑर्गन ऑफ स्टेट को, जिसमें उन्होंने कहा कि विच स्टेट क्रिएट्स लॉ और grant legal sanctions to existing rules, यानी कि यहाँ पर इनका कहने का मतलब ये है लॉ के सोर्स के रूप में उन संस्थाओं या राज्य के अंगों का समावेश है जिनके द्वारा या तो राज्य जो पहले से प्रचलित जो अप्राधिकृत नियम हैं उनको मान्यता प्रदान करे या खुद ही नई-नई विधियों का निर्माण करे, जैसे कि लेजिस्लेशन।